आजकल की भागदर भरी जिंदगी में हर इनसान के पास किसी ना किसी रूप से टैंशन जरूर है लेकिन क्या आप लोग इस बात को जानते हैं कि जरूरत से ज़्यादा टैंशन आप लोगों की जान भी ले सकती है आक्चुली में जब कोई इनसान टैंशन में होता है तो उसके सरीर का ब्लड दीरे दीरे गाड़ा होने लगता है जिस कारण से उसके ब्लड में थक्के जमने की संभाबना बढ़ जाती है और जब ऐसा होता है तो आपके हार्ट तक ब्लड नहीं पहुँच पाता है जिस बस अपना काम करें और बांकी चीजें उपर वाले पे छोड़ दें और क्या आप लोग इस बात को जानते थे के जीटिये वाई सिटी एक ऐसी कम्प्यूटर गेम थी जिसने अपने पहले ही दिन पूरे 23 अरव रुपे कमाए थे यानि कि एक वीडियो गेम बनाओ और अपने जीवन में अरव पती बन जाओ अपनी आज की इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कुछ ऐसे ही सप्राइजिंग फैक्ट्स के बारे में इसलिए वीडियो को सुरू से लेके लाश तक जरूर देखे फैक नमबर वन क्या आप लोग इस बात को जानते थे के इनसान का दि हैं ताके मरीज के रिष्टेदारों से और उसके घर वालों से सुचेशन को क्रिटिकल बता करके जादा से जादा पैसे लूटे जा सके एक्चुली में ये बहुत ही सैड है लेकिन रियालिटी में ऐसा होता है फैक नमबर टू बहुत से लोग अपने शरीर की दुरगंद क छिपाने के लिए या फिर दूसरों पर अपना इ mempression जमाने के लिए पर्फ्यूम का यूज करते हैं लेकिन क्या आपको ये पता है कि महंगे से महंगे पर्फ्यूम के अंदर वेल चैक्टिकों मिलाया जाता है एक्चली में ऐसा करने से उस कैमिकल में सुगंद की मातरा व गुना बढ़ जाती है जिस कारण से वेल की मिली हुई पोट्टी वाला पर्फियूम काफी महंगा पिकता है पैक नमबर थिरी कार और बाइक स्मूथली चलती रहे इसके लिए समय समय के बाद इनसान अपनी कार और बाइक का इंजन ओल चेंज करा लेते हैं लेकिन क्या आप को ये पता था कि बुगाती वैरी रोंस का इंजन ओल चेंज कराने का खर्चा पूरे तेरा लाक रुपे होता है ये इतने पैसे हैं कि जितने पैसे में आप लोग एक अच्छी खासी नई कार खरीच सकते हैं पैक नमबर फोर हम सब लोग इस बात को जानते हैं कि एक साल मे 12 महिने होते हैं लेकिन क्या आपको ये पता था कि इथोपिया नामक शहर में एक साल में 13 महिने होते हैं यानि कि उनके हिसाब से हम लोग अब भी 2012 में ही जी रहे हैं पैक नमबर फाइब आप सब लोगोंने आग भुजाने वाले अगनी शमक यंत्र को तो जरूर देखा होगा हर बिल्डिंग में अगनी शमक यंत्र लगाया जाता है लेकिन क्या आपको ये पता था कि अगनी शमक यंत्र का पेटेंट किसी के भी नाम नहीं है क्योंकि actually में इसका पेटेंट आग में जल करके खत्म हो गया था इसलिए अगनी समख किसी के भी नाम पर पेटेंट नहीं है अभी आप लोग जिस वर्ट की इमेज को देख रहे हैं इसका नाम एलबर्ट रोज है और इस वर्ट के पंक यानि कि इसके फैदर पूरी दुनिया में सबसे बड़े होते हैं आप सब लोगों ने अपनी लाइफ में कई प्रकार की मचलियों को देखा होगा लेकिन शायदी कभी नीली रंग की मचली के बारे में सुना होगा लेकिन स्कारस कौरूलस एक ऐसी मचली है जिसका रंग नीला होता है और ये देखने में काफी विचित लगती है लेकिन रियली में पाई जाती है फैक नमबर एट दुनिया का सबसे बड़ा मौल चीन में है लेकिन एक्चुली में ये अंदर से 99% खाली है फैक नमबर 9 स्ट्राइक यानि की हर्टाल के बारे में तो आप सब लोग जानते हैं भारत में आए दिन कहीं न कहीं मजदूरों के दौरा हर्टाल की जाती है लेकिन क्या आपको ये पता था कि दुनिया की सबसे पहली हर्टाल मिसर के पिरामिट बनाने वाले मजदूरों ने किदी